शब्दों में ये देखा जाता है, लेकिन क्या वाकई ईवीएम हटा दिया जाएगा तो चुनाव सही तरीके से हो जाएंगे? ये सबसे बड़ा सवाल इसलिए है क्योंकि ईवीएम इस दौर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो।
नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news. स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्रोग्राम में और प्रोग्राम की शुरुआत राजनीतिक पार्टी के नेताओं से। चुनाव नजदीक आते हैं तो राजनीतिक पार्टी के नेताओं की बयानबाजी का दौर शुरू हो जाता है और ये बयानबाजी होती है मुद्दों से जुड़ी। लेकिन इस बार राजनीतिक पार्टी के नेताओं के पास मुद्दा बहुत अलग है और ये मुद्दा है ईवीएम से जुड़ा। हालांकि अपने दर्शकों को ईवीएम से जुड़ी जो भी खबर आ रही है वो अपने चैनल के माध्यम से पहुंचा रहे हैं। चुनाव आयोग की तरफ से क्या प्रतिक्रिया है ये भी पहुंचा रहे हैं। लेकिन एक बार जो बड़ी खबर है, इस बार की खबर है, वो ये है कि ईवीएम का मुद्दा अब कोर्ट में उठाने की बात कही जा रही है। विपक्षी पार्टी के नेताओं का यह कहना है, kapil sibal एक जाने माने वकील है, उनका यह कहना है कि हमने तमाम रिपोर्ट बना ली है और अब ये रिपोर्ट हम कोर्ट में सबमिट करेंगे ताकि ईवीएम से चुनाव बंद हो और बैलेट पेपर से चुनाव करवाया जाए। क्या चुनावों से पहले अगर ईवीएम बंद हो जाता है और बैलेट पेपर से चुनाव शुरू होता है तो किसके लिए फायदा होगा और किसके लिए नुकसान होगा, इस मुद्दे पर तो चर्चा हम करेंगे करेंगे। लेकिन उससे पहले हमारे साथ हमारी खास सहयोगी नाजमीन हमारे साथ जुड़ी हुई है। नाजमीन, बहुत बहुत स्वागत है इस प्रोग्राम में आपका। और नाजमीन, सबसे पहला सवाल मेरा यही रहेगा कि चुनाव से पहले ईवीएम का मुद्दा अगर उठा है और kapil sibal का ये बयान आना कि भाई कोर्ट में इस पूरे मुद्दे को उठाया जाएगा, क्या लग रहा है कि चुनाव से पहले ईवीएम से जो आ, आ, अभी तक जो चुनाव करवाए जा रहे थे वो बंद हो सकता है? क्योंकि चुनाव अधिकारी की अगर हम बात करें, भी हाल ही में उनका भी एक बयान सामने आया था जिसमें उनका कहना था कि अगर विपक्षी पार्टियों के मन में शंका है ईवीएम को लेकर तो कहीं ना कहीं उसको दूर भी किया जाएगा। जी।
देखिए, जैसा आपने कहा कि ईवीएम से चुनाव बंद हो जाएगा, बंद होने की बात की जाए तो ईवीएम से चुनाव पर सवाल लगातार पहले भी खड़े किए गए हैं। जब जब चुनाव आए हैं तब तब ईवीएम को लेकर सवाल दागे गए हैं कि धांधलेबाजी होती है, यहाँ पर जबरन वोट डलवाए जाते हैं और ईवीएम में गड़बड़ी होती है, जिसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी जीतती हुई नजर आती है। साफ शब्दों में ये देखा जाता है। लेकिन क्या वाकई ईवीएम हटा दिया जाएगा तो चुनाव सही तरीके से हो जाएंगे? ये सबसे बड़ा सवाल इसलिए है क्योंकि ईवीएम इस दौर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। टेक्निकल की तरीके से देखें तो वो बहुत एक देखा जाता है कि बहुत सही है, वहाँ पर आप बटन दबा के वोट डाल देते हैं। लेकिन आप ये कह दें कि ईवीएम में गड़बड़ी हो रही है तो सरासर गलत है, क्योंकि चुनाव आयोग का काम है ईवीएम से वोट करवाना या जगह-जगह पर देखना कि कहाँ सही से चुनाव हो रहे हैं, कहाँ नहीं हो रहे हैं, कितने लोग किधर जाएंगे, तमाम चीज़ें होती हैं। जब इस चीज़ की जाँच पड़ताल की जाती है तो आप ईवीएम की भी जांच कर सकते हैं, जिसके तहत वोट अच्छे तरीके से डाले जाएँगे। दूसरी बात, अगर ईवीएम से चुनाव हो रहे हैं तो वहाँ पर ईवीएम की गलती नहीं है, वहाँ गलती है उन राजनेताओं की जो जबरन लोगों से वोट डलवाते हैं और जबरन अंगूठा दबवाते हैं। तो हाँ जी।
नाज़मीन, इसी में यही मेरा एक सवाल रहेगा कि चुनाव आयोग पर लगातार हम देख रहे हैं कि प्रेशर बहुत बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि चुनाव आयोग को भी जल्द से जल्द अपनी जो रिपोर्ट है वो कोर्ट में फिर सबमिट करनी पड़ेगी अगर ये पूरा मुद्दा उठता है। तो क्या चुनाव आयोग आने वाले वक्त में बैलेट पेपर को लेकर कोई बड़ा फैसला कर सकता है या इस तरीके की कुछ आशंका लग रही है, चुनाव अधिकारी इस तरीके की कुछ प्लान या रणनीति बनाते नजर आ रहे हैं?
देखिए, बैलेट पेपर की बात की जाए तो उससे चुनाव करवाना इतना आसान नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पर ईवीएम की बात की जाए तो ईवीएम एक आसान तरीका भी कह सकते हैं आप और एक जल्द तरीके से निर्णय भी लिया जा सकता है ईवीएम के तहत। तो यहाँ पर चुनाव आयोग को जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि जब प्रेशर बढ़ेगा तो उन्हें कोई फैसला लेना पड़ेगा, तो फैसले की बात जब आती है तो लगातार ये प्रेशर पहले भी पड़ा है और ईवीएम हटाने की मांग सिर्फ यहाँ विपक्ष पार्टी नहीं, तमाम जनता भी करती हुई देखी गई है कि यहाँ ईवीएम हटेगा तो यहाँ पर कुर्सी बदलती हुई नजर आएगी, सत्ता बदलती हुई नजर आएगी। लेकिन क्या वाकई ईवीएम की गड़बड़ी की वजह से चुनाव में देखा जाता है कि मोदी सरकार जीत रही है या भारतीय जनता पार्टी जीत रही है? तो तमाम चीजें यही दर्शाता है कि यहाँ पर ईवीएम में खामी नहीं है, खामी है कि वोट कैसे डलवाए जा रहे हैं। हम्म।
नाज़मीन, इसी में एक सवाल ये भी बनता है, चलिए ठीक है विपक्षी पार्टियाँ हैं वो सत्ता पक्ष को घेरेंगी, वो तमाम मुद्दों पर सवाल खड़ा करेंगी, लेकिन अभी हाल ही में हमने देखा था उत्तर प्रदेश का जो विधानसभा चुनाव हुआ, उस चुनाव के वक्त में बहुत सारी ऐसी जनता थी जब वोट करने गई थी तो और ईवीएम में गड़बड़ी भी देखने को मिली। उनका ये कहना था कि बटन कहीं दबाया जा रहा है और बीप की जो मशीन आती है ईवीएम से वो कहीं और से आ रही है। तो ऐसे में जो जनता भी अगर ईवीएम को लेकर सवाल खड़ा कर रही है या फिर लगातार जनता हमारे साथ जुड़ती भी है, और मैं चाहूंगा कि जनता कमेंट करके जरूर बताए कि क्या वाकई ईवीएम से अगर चुनाव बंद हो जाता है तो बैलेट पेपर से चुनाव जो होगा वो सही तरीके से होगा, निष्पक्ष होगा, वो अपनी राय रख सकते हैं। जनता भी ईवीएम में गड़बड़ी की बात कर रही है, उनका कहना कि हाँ सर बिल्कुल बैलेट पेपर से चुनाव हो जाना चाहिए क्योंकि ये ज्यादा ठीक है। तो जनता का भी इस मुद्दे पर हामी बरतना क्या ये बताता है कि वाकई चुनाव आयोग और सरकार मिलकर कहीं ना कहीं जनता को मूर्ख बना रहे हैं या विपक्ष को मूर्ख बना रहे हैं?
देखिए, मूर्ख बनाने की बात की जाए तो यहाँ पर जो मुद्दा अभी उठता हुआ नजर आ रहा है वहाँ तो बखूबी आप देख रहे हैं कि किसका दबदबा है और किसको नीचे दबाने की कोशिश की जा रही है। वहीं दूसरी बात की जाती है ईवीएम की और बैलेट पेपर की। अगर जनता यही चाहती है, विपक्ष यही चाहती है और तमाम लोगों की यही आवाज़ है कि एक बार आप बैलेट पेपर से चुनाव लड़वा के देख लीजिए, तो इसमें हर्ज ही क्या है। यहाँ पर एक बार अगर चुनाव हो जाता है और अगर वहाँ निष्पक्ष तरीके से देखा जाता है कि पार्टी की जीत हो रही है तो आप देखेंगे कि वहाँ पर बैलेट पेपर का ही उपयोग किया जाए। लेकिन अगर ईवीएम की बात की जाए तो टेक्निकल इशू आता है, गड़बड़ी होती है, उसमें सुधार किया जाएगा तो वहाँ पर वोट अच्छे तरीके से डाले जाएंगे। मैं बार बार यही कह रही हूँ कि यहाँ पर मशीन नहीं, उसमें गड़बड़ी करवाने वालों की खामियां हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर अगर उसमें सुधार कर लिए जाएं और वहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी जाए तो ऐसी खामियां नज़र नहीं आएंगी। तो ईवीएम भी एक अच्छे तरीके से रिजल्ट देने के लिए कारगर साबित हो सकता है। लेकिन अगर जनता बार बार यही कहती हुई नज़र आ रही है कि यहाँ पर एक बार चुनाव ईवीएम ईवीएम से ना सही बैलेट पेपर से करिए, तो ये बदलाव करके देखते हैं, अगर कुछ अच्छा नतीजा निकलता है तो आप बखूबी देखेंगे कि इस पर चुनाव होंगे।
जी बिल्कुल, देखिए सीधे सीधे तौर पर देखा जाए तो जिस तरीके से मौजूदा समय के अंदर ईवीएम और बैलेट पेपर को लेकर जो जंग छिड़ी हुई है, चुनाव आयोग क्या बड़ा फैसला लेगा ये एक सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन सरकार जो इन दिनों कई मुद्दों पर घिरी हुई है, क्या सरकार विपक्षी पार्टी के नेताओं का सवाल का जवाब दे पाएगी? फर्जीवाड़े की अगर बात करें तो इस सरकार पर आ, जो अगर हम कहें विश्वास करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि मोदी सरकार ने अभी तक देश की जनता को मूर्ख बनाने का ही काम किया है। और जिस तरीके से हमने देखे कि कई उन्होंने चुनाव से पहले वायदे किए, वो कभी वायदों को उन्होंने पूरा नहीं किया, चाहे पंद्रह लाख गरीबों के खाते में देने की बात हो या फिर उनका ये कहना कि भाई रोजगार दिया जाएगा, फिर या, या फिर उनका ये कहना कि भाई भ्रष्टाचार खत्म किया जाएगा, वो तमाम चीजें कभी होती नजर नहीं आई हैं। काला धन कितना आया इसकी जानकारी जनता को नहीं है, या ब्लैक मनी सरकार ने किस तरीके से पकड़ी इसकी कोई जानकारी नहीं है। तो सीधे-सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि जिस तरीके के हालात इस वक्त के बन रहे हैं वो ये जाहिर तौर पर बताते हैं कि क्या इस वक्त की स्थिति अब ये बताना शुरू कर चुकी है, या इस वक्त की जो स्थिति बन रही है वो ये जाहिर तौर पर बताती है कि शायद ईवीएम जैसा मुद्दा जो सरकार के गले की फांस बन गया है उसका नुकसान अब कहीं ना कहीं इन्हें उठाना पड़ेगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।